राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Fertilizer ExperT में। किसान भाइयों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही शानदार टॉपिक है और इस टॉपिक के लिए कई किसान भाइयों के मेरे पास कमेंट भी आए थे, जिसमें किसान भाइयों ने पूछा था कोराजन और जिंक सल्फेट इन दोनों को एक साथ मिक्स करके क्या हम अपनी फसलों पर इनका स्प्रे कर सकते हैं या फिर नहीं। तो आज इसलिए वीडियो बना करके दी जा रही है। फुल एक्सपेरिमेंट मैं आपको बताऊंगा, ए टू जेड पूरी जानकारी दूंगा, वीडियो में अंत तक बने रहें। इस चैनल पर किसान भाइयों आपको फंगिसाइड, Insecticide, हर्बिसाइड, ग्रेनुअल खाद या फिर हमारे जितने भी खाद या जितने भी प्रोडक्ट कंपनियां लॉन्च करती हैं जो हमारी फसलों से संबंधित होते हैं, उन सभी की जानकारियां आपको यहां पर दी जाती हैं और आपके कहे अनुसार इस इस चैनल पर एक्सपेरिमेंट करके भी दिखाए जाते हैं। तो आज का टॉपिक चलिए शुरू कर लेते हैं। किसान भाई, जहां हमारा कोराजन जो है एक Insecticide है, वहीं दूसरा दूसरी तरफ किसान भाइयों जो zinc है ये एक तरह का ग्रोथ प्रमोटर आप इसे कह सकते हैं। किसान भाइयों, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। किसान भाइयों, कोराजन जो है ये एक तरह का Insecticide है। इसके अंदर क्लोरेंट्रा नीली प्रोवेल अठारह दशमलव पाँच परसेंट ऐसी फॉर्म में फार्मूला दिया गया है, जो हमारी फसलों को तना छेदक, तना भेदक, सुंडी, हरा माहू, इस तरह के जो बहुत सारे रोग हमारे फसलों पर लगते हैं, उन सभी फसलों से जो कि ये हमारा कोराजन है हमारी फसलों को बचा करके चलता है। दूसरी तरफ किसान भाइयों zinc आ जाता है। zinc जो है फसलों की बढ़वार के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। कुछ किस्में, कुछ फसलें ऐसी हैं यदि उनके अंदर zinc का उपयोग ना करें तो हमारी जो पैदावार होती है वो लगभग 10 से लेकर 15 परसेंट तक नीचे चली जाती है। तो zinc का उपयोग भी आपको फसलों में करना चाहिए। zinc की कमी जो हमारी हमारी मिट्टी में देखी जाती है। तो किसान भाई, अब इन दोनों का यदि हम एक साथ एक्सपेरिमेंट करते हैं, क्योंकि कुछ किसान भाई कह रहे हैं कि यदि हम इन दोनों को एक साथ मिक्स करके स्प्रे करें तो क्या हमें रिजल्ट मिल पाएंगे या फिर रिजल्ट नहीं मिल पाएंगे। इन दोनों के रिजल्ट को देखने के लिए किसान भाइयों हमने लगभग एक लीटर पानी के अंदर कुछ एम एल कोराजन डाली और किसान भाई उसके अंदर लगभग आधी चम्मच से कुछ ज़्यादा zinc sulphate जो हमारी 33 परसेंट में आती है उसका उपयोग हमने किया। अब इन दोनों को किसान भाई जब आपस में अच्छी तरीके से मिक्स किया गया और उसके लगभग पाँच से लेकर दस मिनट के बाद हमने इसका रिजल्ट देखा तो किसान भाई जो ये सॉल्यूशन बना हुआ था ये सॉल्यूशन पूरा किसान भाइयों फट चुका है, यानी कि ये गंदा हो चुका है, यानी कि इसके अंदर रिएक्शन हो गया है। यानी कि कोरेजन और जिंक सल्फेट 33 परसेंट को आपस में यदि आप मिक्स करते हैं तो ये सॉल्यूशन फट जाएगा, ये आपकी फसलों पर कोई भी रिजल्ट फिर नहीं देगा। तो आप जो है कभी भी जिंक सल्फेट 33 परसेंट और कोराजन इन दोनों को मिक्स करके स्प्रे ना करें, इससे कोई भी फायदा आपकी फसलों पर नहीं मिलेगा, उल्टा आपको इसका एक नकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा। ये वीडियो सिर्फ किसान भाइयों को जानकारी देने के लिए है, इसमें किसी भी कंपनी का प्रचार प्रसार या फिर कुछ और नहीं बताया जा रहा, सिर्फ ये किसान भाइयों के पर्पज के लिए वीडियो बना करके दी जा रही है। आज की वीडियो आपको कैसी लगी इसके नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगला वीडियो जो आप चाहते हैं किस टॉपिक पर चाहते हैं उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए राम राम जी।